नमस्कार, मेरा नाम कृष्ण है और आज हम कुछ ऐसी बात करेंगे जो कि भारत में तो शायद सभी को करना बहुत पसंद है। बात है 2011 वर्ल्ड कप के धोनी के उस छक्के की, जो धोनी के बल्ले से निकला और सीधे वानखेड़े स्टेडियम की दर्शक दीर्घा में जाके गिरा। पूरा भारत खुशी से झूम उठा था। पर सवाल यह है कि क्या ये छक्का सच में सीधे जाके गिरा था? चाहे धोनी का बल्ला हो या किसी और का, आपने ये गौर किया होगा कि बल्ले से लगने के बाद गेंद हवा में कुछ दूर ऊपर जाती है और फिर वापस नीचे आ गिरती है। धोनी के बल्ले से निकली ये गेंद बिल्कुल सीधे हवा में नहीं गई थी, बल्कि इसका मार्ग तो कुछ इस प्रकार था। जरा गौर से इस मार्ग को देखिए तो क्या लगता है आपको, कैसा है ये मार्ग? क्या ये एक वृत्त यानी सर्किल है? एक वृत्त के मार्ग के सारे बिंदु एक निर्धारित बिंदु से बराबर दूरी पे होते हैं, पर धोनी ने जिस गेंद पे प्रहार किया था उसका मार्ग वृत्ताकार नहीं था, उसे हम पैराबोला कहते हैं। जिस प्रकार एक वृत्त के मार्ग के सारे बिंदु एक निर्धारित बिंदु से बराबर दूरी पे होते हैं, वैसे ही एक पैराबोला के मार्ग के सारे बिंदु किसी एक निर्धारित रेखा और एक निर्धारित बिंदु से बराबर दूरी पे होते हैं। पैराबोला के मार्ग को हम एक राइट सर्कुलर कोन की मदद से भी देख सकते हैं। अगर हम इस कोन को कुछ इस तरह से काटें कि ये प्लेन जो कोन को काट रहा है वो इस कोन के टेंजेंशियल प्लेन से पैरेलल हो जाए, तो जो मार्ग बनेगा उसे भी पैराबोला ही कहेंगे। तो आइए अब एक गतिविधि से जांच लेते हैं कि अगर किसी भी वस्तु को सीधा फेंका जाए तो क्या उसमें भी इतना ही सुंदर गणित दिखता है। सीधी फेंकी गई वस्तु का गणित समझने के लिए हम इसे एक डंडे पर धागे या रस्सी को कुछ इस प्रकार लटकाएंगे। हमने सारे धागों को 10 सेंटीमीटर की बराबर दूरी पर रखा है और धागों की लंबाई एक से चालू होने वाले परफेक्ट स्क्वायर्स के अनुपात में बढ़ाई है। जैसे पहले धागे की लंबाई एक इंच, दूसरे की चार इंच, तीसरे की नौ इंच, चौथे की सोलह इंच, यानी धागों की लंबाई अपने स्थान की संख्या के वर्ग के रूप में बढ़ रही है। जैसे तीसरे स्थान के धागे की लंबाई नौ इंच रखी जाएगी, जो तीन का वर्ग या स्क्वायर है। प्रत्येक धागे के निचले सिरे में भारी वस्तु बांधी है ताकि धागा बिल्कुल सीधा लटका रहे। अब गेंद को आगे की दिशा में फेंक देते हैं और देखिए कैसे हमारी गेंद सारे धागों के सबसे निचले हिस्सों के पास से गुजर रही है। ये तो बिल्कुल अद्भुत है। चलिए अब धागों को थोड़ी दूरी और बढ़ा देते हैं, पंद्रह सेंटीमीटर कर देते हैं और कोशिश करते हैं कि गेंद सारे धागों के निचले हिस्सों को फिर छूते हुए निकले।
इस बार हमें थोड़ा जोर से फेंकना पड़ा, पर एक बार फिर गेंद सारे धागों के सबसे निचले हिस्सों के पास से गुजर रही है। तो इससे तो ऐसा प्रतीत होता है कि किसी भी वस्तु को अगर सीधे यानी जमीन से पैरेलल फेंका जाए तो उसका मार्ग पैराबोला ही होता है। अगर किसी सीधी फेंकी गई वस्तु का मार्ग पैराबोला है तो वो हर एक निर्धारित समय के बाद जमीन की दिशा में जो दूरियां तय करेगी उसका एक निर्धारित, एक निश्चित अनुपात होना चाहिए। ये दूरियां एक दूसरे से उसी अनुपात यानी रेशियो में होगी जिस अनुपात में एक से चालू होने वाले ऑड नंबर या विषम संख्याएं होती हैं, यानी एक अनुपात तीन, अनुपात पाँच, अनुपात सात और ऐसे ही। और इसी प्रकार पैराबोला के मार्ग में चलने वाली किसी भी वस्तु की शुरुआत से तय की गई दूरी एक से चालू होने वाले परफेक्ट स्क्वायर्स के रेशियो में होगी, यानी एक अनुपात चार, अनुपात नौ, अनुपात सोलह और ऐसे ही आगे। इससे हमें यह भी समझ में आता है कि अगर ऑड नंबर्स या विषम संख्या को एक एक करके क्रम अनुसार जोड़ा जाए तो वो परफेक्ट स्क्वायर्स बनाते हैं। जैसे एक प्लस तीन का जोड़ चार है जो कि दो का स्क्वायर है, और वैसे ही एक प्लस तीन प्लस पाँच का जोड़ नौ है जो कि तीन का स्क्वायर है, और वैसे ही एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात का जोड़ सोलह है जो कि चार का स्क्वायर है। कितना सुंदर है ये पैराबोला का गणित। आपको ये जान के और भी अचंभा होगा कि अगर कोई वस्तु स्वतः ही सीधे नीचे गिरे या अगर उसे हम पैराबोला मार्ग में गिराएं तो किसी भी समय इन दोनों ही मार्गों में गेंद द्वारा तय की गई खड़ी दूरी का मान एक ही रहता है। यानी गेंद खड़ी दूरी या वर्टिकल डिस्टेंस कितना तय करेगी, इसका उसकी शुरुआती गति से कोई भी संबंध नहीं है। आइए एक और गतिविधि से इसे और अच्छे से समझते हैं। इस बार हमने एक टेबल के किनारे पर एक स्केल की मदद से चार-चार सेंटीमीटर की दूरी पे पांच सिक्के रखे हैं। अब हम इन सिक्कों को इसी स्केल की मदद से एक साथ ऐसा झटका देंगे ताकि वे टेबल से एक साथ नीचे गिरें। तो इसके लिए एक स्केल को मैंने अपने सीधे हाथ में कस के पकड़ा है और अपने दूसरे हाथ से मैं इसे इस प्रकार पीछे की तरफ खींच रहा हूं। ऐसा करने पे ये स्केल जोर से आगे की तरफ आएगी, लेकिन जो हिस्सा सबसे दूर है वो सबसे तेजी से आएगा और जो हिस्सा सबसे पास है वो थोड़ा धीरे आएगा। क्योंकि ये सारे एक ही स्केल के भाग हैं, ये एक साथ सीधे होंगे और इसीलिए सबसे दूर वाला हिस्सा सबसे तेजी से आएगा।
तो चलिए सिक्कों को धक्का देते हैं। और ये मैंने स्केल को पीछे खींचा और ये चले सिक्के अपनी पैराबोलिक यात्रा पे। जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि ये सब सिक्के किसी भी एक समय पर एक ही ऊंचाई पर हैं। ये सभी सिक्के हमेशा एक साथ एक ही ऊंचाई पर रहे और एक साथ ही जमीन पे भी गिरे। अगर हम इन गिरते हुए सिक्कों के वीडियो का विश्लेषण करें तो हम ये भी पाएंगे इन सभी सिक्कों की शुरुआत से तय की गई दूरी एक से चालू होने वाले परफेक्ट स्क्वायर्स के अनुपात में ही है और हर निश्चित समय के बाद जमीन की दिशा में जो दूरियां तय की गई हैं वो एक से चालू होने वाले विषम संख्याएं या ऑड नंबर्स के अनुपात में है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो पैराबोला हम देख रहे हैं ये किताबों में दिखने वाले पैराबोला या धोनी के छक्के वाले पैराबोला से अलग क्यों दिख रहा है। किताबों में पैराबोला कुछ ऐसा दिखता है। धोनी के छक्के वाला पैराबोला इस किताब वाले पैराबोला का ठीक उलट है और इन गिरते सिक्कों का पैराबोला धोनी वाले पैराबोला का आधा भाग है। पर ये सब पैराबोला ही हैं। इन सभी मार्गों के सारे बिंदु किसी एक निर्धारित रेखा और एक निर्धारित बिंदु से बराबर दूरी पे हैं और यही तो पैराबोला की परिभाषा है। अब इस परिभाषा को और अच्छे से समझने के लिए हम एक कागज को मोड़ के अपना खुद का एक पैराबोला बनाएंगे। यहाँ हम एक सादे कागज के निचले किनारे पे कई सारे बिंदु बनाएंगे। इस निचले किनारे से कुछ दूरी पे एक और बिंदु बनाएंगे। वैसे ये बिंदु कहीं भी हो सकता है, पर निचले किनारे के नजदीक होने से थोड़ा आसानी से आगे वाले स्टेप्स हो पाएंगे। अब हम इस निचले किनारे का एक बिंदु उठाकर ऊपर वाले बिंदु पर रख देंगे और कागज को क्रीज कर देंगे। इसे हम निचले किनारे के हर बिंदु के लिए बार-बार दोहराएंगे। देखिए, ये सारी क्रीज अब हमने बना दी है और ये बन गया हमारा पैराबोला। और ये इसलिए बन पाया क्योंकि हर क्रीज पे एक ऐसा बिंदु है जो हमारे बनाए गए बिंदु से और निचली क्रीज से एक समान दूरी पे है। तो अब आपको शायद पैराबोला तो थोड़ा और समझ में आ गया होगा, पर क्या आपको ये बात समझ में आई कि ये गेंद हर बार जितनी भी जोर से बल्ला घुमा लो सीमा रेखा के पार क्यों नहीं जाती? कई बार तो इतनी ऊंची चली जाती है, लगता है कि तारा तोड़ के लाएगी, और कई बार थोड़ी सी भी दूरी तय नहीं कर पाती। तो गेंद कितनी दूर जाएगी ये इस बात पे भी निर्भर करता है कि बल्ले से जब गेंद निकल रही है तो वो जमीन से कितना कोण बना रही है।
अगर कोण बड़ा हो तो गेंद की गति का अधिकांश भाग ऊपर जाने में ही उपयोग हो जाता है और अगर कोण छोटा हो तो गेंद की गति का अधिकांश भाग आगे जाने में उपयोग होता है। अब कोण को अगर हम बड़ा रखेंगे तो गेंद सिर्फ ऊपर जाएगी और कोण को अगर छोटा रखेंगे तो गेंद सिर्फ आगे जाएगी। लेकिन अगर आप कोण को छोटा रखें ये सोचकर कि इससे गेंद बहुत आगे जाएगी तो ऐसा भी नहीं होता, क्योंकि अगर आपने कोण को छोटा रखा तो वो थोड़ी भी ऊंचाई नहीं ले पाएगी और बहुत जल्द ही जमीन को छू जाएगी। तो इस पहेली का उत्तर भी बाकी जीवन की सारी पहेलियों की तरह वही है कि हमें ना तो चीज बहुत बड़ी चाहिए ना बहुत छोटी, यानी कि मध्यम मार्ग। गेंद का कोण ना ज्यादा बड़ा हो ना ज्यादा छोटा, उसे कहीं बीच में ही होना चाहिए, जैसा कि आप इस एनिमेशन में देख सकते हैं। आमतौर पे सबसे ज्यादा दूरी हमें 45 डिग्री कोण के आसपास मिलती है, पर यह इस पे भी निर्भर करता है कि हवा से घर्षण कितना है। पैराबोला संबंधित आकृति या मार्ग आपको आसपास भी देखने को मिलते होंगे। डिश एंटीना, टॉर्च के बल्ब के पीछे चमकती कटोरी। तो आप भी अपने आसपास की दैनिक उपयोगी चीज़ों में और प्राकृतिक और दैनिक घटनाओं में ये देखिए कि कहीं कोई पैराबोला तो नहीं छुपा हुआ है। तो आज हमने इस क्रिकेट की मदद से पैराबोला की गणित और थोड़ा विज्ञान सीखा। हम आशा करते हैं कि आपको ये सिद्धांत समझ में आए होंगे और अगली बार जब भी आप बल्ला लेके क्रिकेट खेलने निकलेंगे तो इन सिद्धांतों का उपयोग करेंगे और इन्हें और बेहतर से समझेंगे।